हमारे समाज में जीजा साली के रिश्ते में हंसी मजाक तो आम बात है। जीजा को अपनी सालियों के साथ मजाक करना और सदियों से होता चला आ रहा है और सालियां भी अपने जीजा से खूब मजाक करती हैं। लेकिन कई बार ऐसा देखा गया कि दोनों सभी मर्यादाओं को पार कर जाते हैं, जिसे हमारा समाज स्वीकार नहीं करता। नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। एक मामला बिहार के मधुबनी से आया है, जहां जीजा ने कुछ ऐसा कर दिया कि साली के घर पर बवाल मच गया। और जब इस मामले की जानकारी साली के पति को लगी तो उसने अपने साढ़ों की जमकर पिटाई की, जिसके बाद से जीजा फरार है। दरअसल जीजा साली की शादी से पहले ही साली को अश्लील मैसेजेस और तस्वीरें भेजा करता था, जिसे साली इग्नोर कर देती थी और मैसेजेस डिलीट कर देती थी। लेकिन शादी के बाद भी जीजा का वही रवैया रहा और साली भी अपनी दीदी और जीजा की रिश्ते को बचाने के लिए साथ ही समाज और अपने घर में बेइज्जती ना होने के डर से चुप बैठी। लेकिन जब शादी के बाद भी जीजा की हरकतें नहीं सुधरी और वह मैसेजेस लगातार भेजता ही रहा, तो साली भी उस मैसेजेस को पढ़कर डिलीट कर दिया करती थी। लेकिन एक दिन जीजा ने अपनी साली को अश्लील मैसेज भेजे और साली मैसेज को डिलीट करना भूल गई, जिसके बाद उसका मोबाइल पति के हाथ लग गया, जिसके बाद तुरंत ही पति का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। पति ने साली को खूब खरी खोटी सुनाई और साथ ही साढ़ू के पास भी जा पहुंचा और साढ़ू की जमकर पिटाई की। पिटाई करने के बाद से ही जीजा गायब है, जिसके बाद मैसेजेस भेजने वाले युवक की पत्नी ने थाने में पहुंचकर न्याय की गुहार लगाई है। साहरघाट थाना क्षेत्र के एक गांव निवासी विवाहित ने नगर थाना में प्राथमिक के लिए आवेदन दिए हैं और आवेदन में लिखा है कि वर्तमान में नगर थाने की गुड्डी गाछी मोहल्ले में उसके पति की दवा की दुकान है और उसी जगह ये दंपत्ति भी रहते हैं। महिला ने बताया कि उसकी छोटी बहन को उसका पति मैसेजेस और फोटोज भेजा करता था। कुछ दिन बाद मेरी छोटी बहन की शादी हो गई, फिर भी मेरे पति ने अश्लील मैसेजेस और फोटो भेजना नहीं छोड़ा। पति का रवैया बिल्कुल पहले जैसा ही रहा। उसकी छोटी बहन की शादी मधुबनी शहर के एक मोहल्ले में हुई है, जिसके बाद भी उसकी छोटी बहन के मोबाइल पर मैसेजेस भेजकर उसे तंग करने का सिलसिला महिला के पति ने जारी रखा। इसके लिए महिला अपने पति को कई बार मना भी की है, लेकिन उसके पति ने अपनी साली की मोबाइल पर गलत मैसेजेस और फोटो भेजना जारी रखा। अब इस बात की जानकारी छोटी बहन के पति को भी लग गई है, जिसके बाद से उसकी छोटी बहन के पति अपने साथ आधा दर्जन लोगों को उसके पति की दवा की दुकान पर पहुंच गया और उन लोगों ने महिला के पति के साथ खूब गाली गलौज किया और साथ में मारपीट भी किया है। तीन जून को बहन का पति और कुछ लोग उसकी दुकान पर आ धमके।
मारपीट तो हुई ही और साथ ही साथ laptop, mobile, PAN card, Aadhaar card और पहचान पत्र के साथ कई कागजात भी ले गए हैं और जाते हुए पति को सुधर जाने की धमकी दी है। जिसके बाद उसका पति 4 जून को घर से निकला और अब तक घर वापस नहीं लौटा है। हालांकि ऐसी घटना आए दिन समाज में होती ही रहती है। लोग अपने रिश्ते को भूलकर सारी मर्यादाओं को पार कर जाते हैं और इसी तरह लड़की या महिला अपने रिश्तेदारों के गलत कामों को परिवार वालों के डर से छिपाती रहती है। लड़कियां ऐसे मामलों में डर जाती है कि कहीं लोग उसी की कैरेक्टर पर सवाल ना उठा दें। यह खबर आपको बताना बेहद जरूरी था ताकि आप लोग अपने परिवार में होते किसी भी गलत बर्ताव को ना सहें और डट कर उसका जवाब दें। बाकी आप इस संदर्भ में क्या विचार रखते हैं हमें जरूर बताइएगा। अन्य खबरों के लिए देखते रहिए Janta Junction. धन्यवाद।